ठीक है, वेलकम बैक. सो आज से दो दिन बाद FIRST OF FEB india के अंदर BUDGET SESSION चालू होने वाला है, जहां पर हमारी फाइनेंस मिनिस्टर नया बजट जो है उसका इंट्रोडक्शन करेंगी। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि क्या इस बार के BUDGET SESSION के अंदर हमको crypto टैक्स को लेके कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, तो उसी के बारे में आज के वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, क्योंकि इस बार का जो BUDGET SESSION होने वाला है ये अनलाइक प्रीवियस ईयर जो हमको BUDGET SESSION देखने को मिला था उससे डिफरेंट यहाँ पर होगा। अब ऐसा अगर हम बात करें कि ऐसा क्यों होगा तो उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं करंटली india के अंदर crypto टैक्स लॉज हैं क्या। india के crypto टैक्स लॉज हैं जहां पर अगर आप कोई भी ट्रेड करते हैं और प्रॉफिट कमाते हैं तो उसके अंदर आपको 30% फ्लैट टैक्स यहाँ पर देना पड़ता है। चाहे आप सौ रुपये कमाएं चाहे आप एक लाख रुपये कमाएं, फ्लैट 30% टैक्स। उसके बाद अगर आप देखेंगे 1% टीडीएस लगता है ट्रांजैक्शन के ऊपर, जब आप crypto टू crypto ट्रांजैक्शन करते हैं या crypto टू आईएनआर अगर आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं एक्सचेंजेस के ऊपर तो वो भी यहाँ पर लगता है। एंड साथ में नो लॉस सेट ऑफ, इसका मतलब ये कि अगर आपने कोई ट्रेड ली एंड उसके अंदर अगर आपका लॉस हुआ तो वो लॉस आपका है, लेकिन अगर आपने कोई ट्रेड ली और उसके अंदर आपका प्रॉफिट हुआ तो उसमें से 30% फ्लैट टैक्स यहाँ पर गवर्नमेंट का है। एंड यही कुछ यहाँ पर लॉज हैं जो इंट्रोड्यूस हुए हैं जो बहुत ही आ, india के अंदर करंटली crypto टैक्स लॉज जो हैं उसको सबसे ज़्यादा अनरीजनेबल यहाँ पर बनाते हैं। एंड इसी को लेके अगर आप देखेंगे आज से दो साल पहले हमने पिटिशन स्टार्ट किया था जहाँ पर हमने कुछ चेंजेस भी सजेस्ट करे थे। ये चेंजेस क्या हमने सजेस्ट करे थे? सजेस्ट यहाँ पर ये थे एज अ कम्युनिटी कि यहाँ पर गवर्नमेंट जो है एक तो crypto इंडस्ट्री को यहाँ से यहाँ पर उसी सेगमेंट के अंदर नहीं डाले जिस सेगमेंट के अंदर वो यहाँ पर बेटिंग या गैम्बलिंग इंडस्ट्री को देखती। साथ में करंटली यहाँ पर जो 30% टैक्स लगता है फ्लैट टैक्स, इसको india के अंदर ब्रैकेट वाइज जो टैक्स होता है उसके अकॉर्डिंग इंप्लीमेंट किया जाए कि आपकी कितनी साल के अंदर अर्निंग होती है उस अकॉर्डिंग देखा जाए। साथ में अगर देखा जाए यहाँ पर करंटली जो 1% टीडीएस है, वी अंडरस्टैंड गवर्नमेंट ने इस एडवांस टैक्स को इसलिए इंट्रोड्यूस किया है ताकि वो crypto ट्रांजैक्शंस का यहाँ पर एक ट्रैक रख पाए। लेकिन अगर ट्रैक रखना है तो उसके लिए 1% टीडीएस बहुत ज़्यादा बन जाता है, जहाँ पर अगर 40-50 ट्रेड्स करते हैं तो बहुत ज़्यादा आपका जो एक्चुअल कैपिटल है, अगर आपने अच्छा प्रॉफिट नहीं बनाया तो वो यहाँ पर लॉकअप भी हो सकता है। लेकिन क्लेम करने के लिए आपको वेट करना पड़ेगा कि फाइनेंशियल ईयर खत्म हो फिर टैक्स फाइलिंग करे तब आपको यहाँ पर मिले, तो वो एक तरह से यहाँ पर ट्रेडर्स के लिए काफ़ी नेगेटिव प्ले आउट कर जाता है। तो ट्रैक करना है दैट इज गुड। तो इस 1% टीडीएस को आप जरूर ट्रैक करें अगर आपको करना है, लेकिन 1% टीडीएस जो है उसको आप रिड्यूस करके 0.01% कर दें, ट्रैक तब भी यहाँ पर हो सकता है। साथ में यहाँ पर जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है वो भी यहाँ पर डिफाइन होनी चाहिए। जैसे अगर आप कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो उसमें एक्सचेंज फीस भी आपको देनी पड़ती है, अगर आप ब्लॉकचेन पे ट्रांसफर करें तो नेटवर्क फीस भी यहाँ पर लगती है, इंटरेस्ट पेमेंट, रॉयल्टी पेमेंट्स, तो इन सब के ऊपर जो क्लैरिटी है वो यहाँ पर आए। और साथ में यहाँ पर no set, no loss set off, उसको भी चेंज किया जाए। यहाँ पर जो लॉस का सेट ऑफ है कि अगर आपने एक ट्रेड में पैसे लूज़ किए फिर दूसरे में अगर आप कमा रहे हैं तो अगर लॉस जो है उसको सेट ऑफ करना अलाउ करना चाहिए, और साथ में कैरी फॉरवर्ड जैसे बाकी चीज़ों के अंदर यहाँ पर होता है वो भी यहाँ पर अलाउ करे, one year two year something like this. जब जहाँ पर बाकी अगर आप स्टॉक मार्केट देखेंगे वहाँ पर जिस तरह से चीज़ों को ट्रेड किया जाता है, तो ये कुछ चेंजेस हैं जो हमने यहाँ पर सजेस्ट किए हैं। अब इंपॉर्टेंट ये कि यहाँ पर हमारा जो BUDGET SESSION है वो यहाँ पर आने वाला है। अब बजट, इस BUDGET SESSION के अंदर क्या यहाँ पर गवर्नमेंट इनमें से कोई भी जो मेन जो रिक्वेस्ट है उनको कंसिडर करती है और क्या यहाँ पर चेंज करती है। लेकिन इस बार का जो BUDGET SESSION है ये अनलाइक लास्ट ईयर थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंट होने वाला है। डिफरेंट क्यों होने वाला है? क्योंकि इस साल india के अंदर इलेक्शन है, अप्रैल मई, जैसा आपको पता है india के अंदर इलेक्शन होने वाले हैं एंड यहाँ पर नई गवर्नमेंट जो है वो फॉर्म होगी। वील हैव टू सी कि एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट जो है फिर से यहाँ पर विन करती है बीजेपी की नहीं, जो जिसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा यहाँ पर है, या फिर कोई दूसरी गवर्नमेंट यहाँ पर आती है। तो जब ऐसा जब भी होता है कि इलेक्शन ईयर जब आता है वहाँ पर बजट दो पार्ट्स के अंदर आता है। कैसे दो पार्ट्स के अंदर आता है? तो अगर आप देखेंगे अभी क्योंकि इलेक्शन होने वाले हैं तो FIRST OF FEBRUARY को हमारी फाइनेंस मिनिस्टर यहाँ पर इंटरिम बजट को इंट्रोड्यूस करेंगे। वो बेसिकली एक बजट होता है जो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर मैंडेटरी रहेगा और इंप्लीमेंट हो जाएगा, लेकिन इन अ वे वो बजट होता है जो आइडिया देता है कि गवर्नमेंट पूरे अब आने वाले आ, साल के अंदर किस तरह से चीज़ों को प्लान कर रही है, क्या करंटली गवर्नमेंट का स्टेटस है, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड होगा, क्या चीज़ें यहाँ पर होंगी। तो वो उनका जो BUDGET SESSION के अंदर इंटरिम बजट है वो यहाँ पर आएगा, जो इन अ वे गवर्नमेंट को आने वाले टाइम मतलब तीन चार महीने जो होते हैं जब तक इलेक्शन नहीं होते हैं और नई गवर्नमेंट जो भी या फिर एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट री इलेक्ट होकर नहीं आती है, तब तक के लिए गवर्नमेंट कीप्स ऑन रनिंग। तो उसी को लेके अपने बजट को वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे सेकेंड बजट जो है वो भी इंट्रोड्यूस होगा। वो कब होगा? जब यहाँ पर अप्रैल मई के अंदर इलेक्शन हो जाती है एंड जो भी गवर्नमेंट यहाँ पर फॉर्म होती है वो फिर अपना फाइनल बजट जो है उसको इंट्रोड्यूस करेंगे। तो ये फाइनल बजट जो है वो कब आएगा? तो उस अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो सबसे पहले FIRST OF FEBRUARY को यहाँ पर हमारी फाइनेंस मिनिस्टर इंटरिम बजट जो है उसको इंट्रोड्यूस करेंगे, जो यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है, वो मैंडेटरी तब बन जाएगा जब यहाँ पर फाइनली इलेक्शन जो है वो यहाँ पर विन कर जाते हैं। उसके बाद FIRST OF APRIL को यहाँ पर नया फिस्कल ईयर जो है वो भी स्टार्ट हो जाएगा, नया फाइनेंशियल ईयर। एंड यहीं पर अगर आप देखेंगे अप्रैल और मई का जो टाइम है यहाँ पर हमारे india के इलेक्शन जो है वो यहाँ पर होंगे। एंड जब वो इलेक्शन हो जाते हैं तो प्रॉब्ली बाय मई और जून, जो प्रॉब्ली जून हो सकता है, जून 2024, वहाँ पर जो भी नई गवर्नमेंट है या री इलेक्टेड गवर्नमेंट है वो फुल बजट जो है उसको यहाँ पर इंट्रोड्यूस करेगी, जिसके अंदर प्रॉब्ली कुछ चेंजेस वगैरह या कोई भी जो चीज़ें हैं जो आएंगी। तो जो एक्चुअल बजट आएगा जो आगे हमको देखने को मिलेगा वो पूरे साल के ऊपर लागू होगा, वो हमको जून 2024 के अंदर देखने को मिलेगा यहाँ पर। तो आई होप इससे आपको अब ये तो क्लियर हो गया कि इस साल के अंदर कैसे दो, दो बार बजट जो है हमारे सामने यहाँ पर आ सकता है और उसका आने का रीज़न यहाँ पर क्या है। अब मोर इंपॉर्टेंटली यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि क्या यहाँ पर जो इंटरिम बजट आएगा वहाँ पर हमको crypto टैक्स लॉस के अंदर करंटली कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं कि नहीं मिल सकते हैं, क्योंकि इलेक्शन आ रहा है, क्या पता कुछ ऐसी चीज़ चेंज हो जाए जिसके कारण यहाँ पर प्रॉब्ली हमने जो रिक्वेस्ट कर रखी है, हम इतने टाइम से हम सब जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं उसको लेके कुछ फ्रीडम जो है या कुछ चेंजेस जो है, राहत जो है वो यहाँ पर हमको दी जाए। वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमको FIRST OF FEBRUARY को पता चलेगा जब यहाँ पर फाइनली इंटरिम बजट हमारे सामने निकल के आएगा। लेकिन ज़्यादातर एक्सपर्ट्स और जो स्टेक होल्डर्स है india के अंदर, जब उनसे मेरी बात हुई है तो उनका बोलना ये है कि प्रॉब्ली इंटरिम बजट के अंदर चेंजेस आना, आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा कम है, specially related to crypto tax. बाकी सारी चीज़ों को लेके यहाँ पर चीज़ें आ सकती हैं, लेकिन ये हो सकता है कि जो जून का बजट आता है शायद वहाँ पर जो रिक्वेस्ट करी गई है उसमें से at least no loss set off उसको लेके चीज़ें जो हैं रिकंसिडर शायद गवर्नमेंट करे। लेकिन ये उनका बोलना है, उनका अजम्पशन है। इन दी एंड गवर्नमेंट करती क्या है, we'll have to wait and see कि यहाँ पर जो इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन के बाद जो रूलिंग गवर्नमेंट आती है वो फुल बजट के अंदर यहाँ पर क्या चीज़ें डिसाइड करते हैं। तो अभी के लिए it's gonna be very important कि FIRST OF FEBRUARY को इंटरिम बजट के अंदर क्या यहाँ पर crypto को लेके कुछ चेंजेस या कुछ बात यहाँ पर होती है, जो डेफिनेटली आई फील पूरे सेशन के अंदर काफ़ी क्वेश्चंस भी यहाँ पर, अ, मिनिस्टर्स जो हैं पूछेंगे और उसके भी आंसर्स हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जो एक पर्सपेक्टिव देंगे कि इस साल के अंदर अब क्या गवर्नमेंट का पहले के कंपैरिजन में, अ, व्यू पॉइंट थोड़ा चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। जो ओवरऑल हर साल थोड़ा-थोड़ा हमको पॉजिटिव डायरेक्शन में थोड़ा बहुत तो चेंज होता हुआ देखने को यहाँ पर मिला है, उसको लेके भी क्लैरिटी मिलेगी। और ये भी क्लैरिटी क्या इंटरिम बजट के अंदर, अ, कुछ यहाँ पर चेंजेस आते हैं कि नहीं आते, और जो क्वेश्चंस भी होंगे उससे एक आइडिया मिलेगा कि आप फुल बजट के अंदर कुछ चांसेस यहाँ पर हैं कि नहीं है। उसके बाद इलेक्शन होगा और इलेक्शन के बाद जो फाइनली जून 2024 आएगा वहाँ पर फिर हमको फुल बजट देखने को मिलेगा। तो अभी करंटली crypto TAX BILL को लेके और ये BUDGET SESSION को लेके आई नो आप में से काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चन थे, तो इसलिए I want to make this video so that you get an idea कि अभी यहाँ पर जो ये बजट, अ, बिल भी जो यहाँ पर आएगा वो दो बार यहाँ पर आने वाला है एंड उसका रीज़न यहाँ पर क्या है एंड क्या चीज़ें जो थोड़ा सा हम यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाकी डू यू फील कि जब यहाँ पर FIRST OF FEBRUARY को इंटरिम बजट आएगा वहाँ पर हमको कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं या फिर पता चला उल्टा और रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पर जो है वो यहाँ पर आ गए। आपके जो भी व्यू पॉइंट है आप कमेंट्स में डाल के ज़रूर बताना। अगर इस वीडियो को, आ, देख के आपको कुछ नया सीखने को मिला है और अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, चैनल पे भी सब्सक्राइब करिएगा। It always keeps us motivated. And BUDGET SESSION में जो भी updates आते हैं वील ट्राई कि अगर कोई भी बड़ा डेवलपमेंट होता है हमारे चैनल के ऊपर सबसे पहले कवर करने की कोशिश करें, जैसा आज तक हम आपके साथ यहाँ पर करते आए हैं रिगार्डिंग crypto बिल्स। तो आज की वीडियो में गाइस इतना ही। वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बाकी कमेंट्स करके बता दो डू यू थिंक कुछ होगा या लगता है कि नहीं जून के अंदर प्रॉब्ली कुछ हो सकता है, या आपको लगता है क्या चेंज होंगे या लगता है कुछ चेंज ही नहीं होगा। जो भी कमेंट्स है आप नीचे डाल सकते हैं। बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye and take care, see you guys, bye bye.